नमस्कार दोस्तों, MISSION ART के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर एक बार फिर से आपका हार्दिक स्वागत व अभिनंदन। आज हम आज की क्लास में VISUAL ART NET का जो पेपर है, जो नवंबर 2017 में हुआ था और नवंबर 2017 तक जो एग्ज़ाम हो रहे थे उनमें सब्जेक्ट के दो पेपर हुआ करते थे, एक तो सेकंड और एक थर्ड। उसमें जो फर्स्ट पेपर हुआ करता था वो अलग हुआ करता था। तो 18 से लेकर के 23 तक के जितने भी पेपर हैं वो सारे के सारे पेपर अपन पहले की क्लास में पढ़ चुके हैं। और अब हम जो नवंबर 2017 में VISUAL ART का जो सेकंड पेपर हुआ है ये सेकंड पढ़ेंगे, उसके बाद थर्ड पढ़ेंगे। तो वीडियो आपको लगातार क्रम से ही क्या है मिलते रहेंगे। अगर आपको ये पैनल पीडीएफ प्राप्त करनी है तो आप MISSION ART app को डाउनलोड कर लीजिए, वहां पर आपको ये पैनल पीडीएफ है जो प्राप्त हो जाएगी। हमारे वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो भी आप कर लेना। चलते हैं आगे वाले प्रश्न की तरफ। फ्लेक्सोग्राफिक स्याही के एक घटक को निम्नलिखित में से क्या कहा जाता है? तो इसे कहा जाता है एनी लाइन डाई। प्रश्न नंबर दो की तरफ चले। डीपी राय चौधरी के चित्रण के विषय निम्नलिखित में से अधिकांशतः क्या होते थे? तो उनके चित्रण के जो विषय हुआ करते थे वो हुआ करते थे अधिकांशतः महिला। प्रश्न नंबर तीन की तरफ चले। प्रिंट मेकिंग में एक्वाटिंट प्रभाव किससे प्राप्त होता है? तो एक्वाटिंट प्रभाव है ये रेजिन से प्राप्त होता है। भारत में कोलाज प्लेट छपाई प्रक्रिया की शुरुआत किसके द्वारा की गई थी? तो कोलाज प्लेट की जो छपाई प्रक्रिया है इसकी शुरुआत भारत में कंवल कृष्ण के द्वारा की गई थी। रंग को चित्रभूमि पर क्रमानुसार लगाकर एक प्रवाह उत्पन्न किया जाता है, उसे क्या कहा जाता है या क्या कहलाता है? तो वो कहलाता है अनुक्रम। पुस्तक Myths and Symbols in Indian Art and Civilization के लेखक हैं, तो इसके लेखक कौन है? एच जिम्मर यानी हेनरी जिम्मर। कला में चतुर्थ आयाम कौन सा, फोर्थ डायमेंशन किसने सुझाया? तो ये किसने सुझाया था? ये सुझाया था लोरियोनोव ने। Bathers in front of a tent नामक चित्रकृति किससे संबंध है? तो इस कृति का जो संबंध है ये है पॉल सेजान से। चोल मंडल कलाकारों के गांव की स्थापना किसने की थी? तो इसकी स्थापना की थी केसीएस पनिकर ने। वर्ड्स एंड लाइंस पुस्तक के लेखक कौन है? तो इस पुस्तक के लेखक है एफ एन सूजा।
पंडरेथन मंदिर कहाँ स्थित है? तो पंडरेथन मंदिर है जो जम्मू एंड कश्मीर यानी जम्मू और कश्मीर में स्थित है। माइकल एंजेलो द्वारा वेटिकन में सिस्टाइन चैपल की छत के चित्रण के लिए किस तकनीक का प्रयोग किया गया था? तो यहाँ जो तकनीक प्रयोग में आई थी वो आई थी कौन सी? फ्रेस्को। आकार देने की ग्ला-, ग्लाइप्टिक प्रणाली यानी जो ग्लिप्टिक विधि है, ग्लिप्टिक विधि, ग्लिप्टिक प्रणाली निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो ये संबंधित है कार्विंग से, यानी हिंदी में इसे कहते हैं नक्काशी। उस मूर्तिकार का नाम बताइए जिन्हें बड़ौदा के महाराज सयाजी राव गायकवाड़ थर्ड ने बड़ौदा के लक्ष्मी विलास पैलेस के लिए कृतियां तैयार करने की कमान सौंपी थी। तो ये किसको सौंपी थी? ये सौंपी थी फणींद्रनाथ बोस को। 1948 समर ओलंपिक्स में किस भारतीय मूर्तिकार को उसके काम की प्रशंसा के लिए रजत पदक मिला था? तो ये मिला था चिंतामणि कर को। एफआरपी यानी पॉलीमर के लिए एक मुख्य सामग्री है, तो ये किसके लिए? ये है इपोक्सी के लिए। निम्नलिखित में से किसे जापान के उत्कृष्ट विजुअल कम्युनिकेटर के रूप में वर्णित किया गया है? तो ये किसको वर्णित किया गया है? ये किया गया है सिएगो फुकुदा को। कौन से नगर का अंडरग्राउंड परिवेश सघन पोस्टर वाला है? तो ये है किसका? लंदन का। कौन से का? लंदन का। तैयार विज्ञापन के लिए ग्राहकों को स्टोरी बोर्ड देने के लिए विकसित किया गया सचल तस्वीर दृष्टांत यानी मूविंग पिक्चर इलस्ट्रेशन होता है। तो ये क्या होता है? ये होता है एनिमेटिक। ये क्या होता है? एनिमेटिक होता है जो एनिमेशन के माध्यम से चलता है। एक विज्ञापन जिसमें किसी नई वस्तु अथवा संपादकीय को दर्शाया जाता है, तो इसमें किसे दर्शाया जाता है? ये दर्शाया जाता है किसमें? एडवर्टोरियल में। निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। इनमें आप देखोगे लाइमस्टोन यानी जर्मनी में लाइमस्टोन है। जर्मनी क्यों आया? क्योंकि लाइमस्टोन का यूज किसमें होता है? ये होता है लिथोग्राफी में। और लिथोग्राफी की जो शुरुआत है वो कहाँ से मानी जाती है? जर्मनी के बेवेरिया का जो पत्थर है उससे लिथोग्राफी का जो पत्थर मुख्य माना जाता है या वहां से लिया माना जाता है।
पपायरस यानी पेपिरस, पेपिरस के पत्ते, मिस्र की पुस्तक वगैरह लिखी गई है, मिस्र में यूज हुआ करते थे। कास्ट, चल कास्ट प्रकार, चल कास्ट प्रकार की बात करें तो ये कहाँ की है? ये चीन की है। और ऑफसेट की बात करें तो ये कहाँ की है? इंग्लैंड की है। तो आप देखिए ए में थ्री, ए में थ्री देखेंगे, ऑप्शन नंबर दो में हमें देखने को मिल रहा है, जो कि सही आंसर है। आगे वाले प्रश्न की तरफ चलते हैं। निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। इधर छापा कला की तकनीक है और इधर इनका समय दिया हुआ है। हम सबको पता है सबसे पहले कागज आया था और कागज के बाद देखिए तो इनमें से कौन सा आता है? वुड ब्लॉक सबसे पहले आया। तो वुड ब्लॉक देखिए इधर 220 में कौन आया? वुड ब्लॉक आया। तो ए में देखिए आप थ्री, ए में आप देखोगे थ्री आपको केवल और केवल दो नंबर ऑप्शन में प्राप्त हो रहा है। प्रिंटिंग प्रेस की बात करें तो प्रिंटिंग प्रेस कब अस्तित्व में आई? 1040 में मानी जाती है। चल टाइप की जो अपनी प्रिंटिंग प्रेस है इसका जो समय है ये 1440 माना जाता है। चल टाइप का जो समय माना जाता है वो माना जाता है 1040 और अमलांकन का जो समय माना जाता है एचिंग का वो माना जाता है 1515। तो आप इसके अनुसार देखोगे ए में थ्री, बी में फर्स्ट यानी प्रिंटिंग प्रेस 1440, सी यानी अमलांकन 1515 और डी यानी चल टाइप 1040 ईस्वी। तो ये इनका क्या है, आने का जो क्रम है जो सन के आधार पर हमें मिलाना है। निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। प्री हिस्टोरिक पेंटिंग की बात करें, ये पुस्तक है, ये क्या है, ये पुस्तक है और इधर इनके लेखक दिए हुए हैं। प्री हिस्टोरिक पेंटिंग की बात करें तो ये किसकी है, ये बॉर्डरी की है। द प्री हिस्टोरिक इंडिया की बात करें तो ये किसकी है, ये स्टुअर्ट पिगट की है। तो आप इन दो से ही मिला सकते हो। ए के साथ देखिए आप सेकंड, ए के साथ देखेंगे सेकंड यहाँ है और यहाँ है। प्री हिस्टोरिक इंडिया की बात करें, बी के साथ थ्री, बी के साथ थ्री हमें केवल और केवल तीन नंबर ऑप्शन में प्राप्त हो रहा है। द स्टोरी ऑफ आर्ट की बात करें तो ये पुस्तक किसकी है, जी एच ग्रोम्बिच की है। और द आर्ट ऑफ इंडिया की बात करें तो ये प्रसिद्ध पुस्तक है स्टेला क्रेमरिस की, जो कि अपने ऑप्शन नंबर तीन के अनुसार सही है। निम्नलिखित को सुमेलित करें। द ब्यूके, द ब्यूके का संबंध किससे है, एरिक हेकल से है। यानी ए में देखिए आप चार, ए में हम देखेंगे चार आपको यहां मिल रहा है और आपको यहां मिल रहा है।
डे स्टाइल की बात करें तो इससे संबंधित है कौन है? वोन डॉइसबर्ग या डोसबर्ग। तो बी में देखिए आप थ्री, बी में देखेंगे थ्री हमें कहाँ मिल जाता है? ऑप्शन नंबर दो में मिल जाता है, जो कि सही है। कोबरा ग्रुप से कौन संबंधित है? ये कॉर्नेले है। और ब्लू राइडर ग्रुप से संबंधित कौन है? पोल है कली है। तो इधर आप देखोगे इसके अनुसार अपना जो दो नंबर है ये क्या है? पूर्णतः सही है। आगे वाले प्रश्न की तरफ चलें। निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। इधर तो क्या है? गुफा मंदिर दिए हुए और इधर इनका समय काल यानी किस राजवंश के समय इनका निर्माण हुआ। बादामी की गुफाओं की बात करें तो ये बादामी की गुफा मंदिर है जो चालुक्य काल में बनाए गए थे। बाराबर की गुफाओं की बात करें तो बाराबर की जो गुफाएं हैं ये मौर्य कालीन मानी जाती है। तो आप देख लीजिए दो से ही आंसर तो आपका निकल जाएगा। देखोगे आप बादामी की गुफा यानी ए में देखिए सेकंड, ए में देखेंगे सेकंड हमें केवल और केवल एक नंबर ऑप्शन में प्राप्त हो रहा है। फिर सी के अनुसार हम देखेंगे एलिफेंटा की गुफाएं हैं, इनका जो समय माना जाता है ये कलचूरी माना जाता है, जबकि उदयगिरी की गुफाएं हैं ये किस काल की मानी जाती है? ये मानी जाती है गुप्त काल की, जो कि ऑप्शन नंबर एक या यूं कहें तो कूट नंबर एक में क्या है पूर्णतः सही है। आगे वाले प्रश्न की तरफ चलें। निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। जॉन वॉन आइक, ये तो इधर दिए हुए हैं कलाकार, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, ये तो इधर दिए हुए हैं कलाकार और इधर इन कलाकारों की है कृति। जॉन वॉन आइक की प्रसिद्ध कृति है the betrothal of the Arnolfini. इसके अलावा बात करें तो लास्ट सपर बहुत प्रसिद्ध चित्र है किसका? Leonardo da Vinci. Dying slave की बात करें तो ये माइकल एंजेलो का प्रसिद्ध चित्र है और रोजियर वान डेर वेडन का प्रसिद्ध चित्र है the descent from the cross. तो आप देखिए ए के अंदर फोर, ए के अंदर फोर देखेंगे, ऑप्शन नंबर चार है जो अपना सही आंसर आ जाएगा। आगे फिर अभी जो प्रश्न था उसका इंग्लिश वर्जन है, इंग्लिश मीडियम के विद्यार्थी इनको देख सकते हो आराम से। आगे वाले प्रश्न की तरफ चलें। निम्नलिखित को उनकी कला में विभिन्न दर्शन ग्रहण के अनुसार सुमेलित कीजिए, यानी इसकी कला में क्या दिखाई दे रहा है ये हमें बताना है। तो इसामू नागुची की बात करें तो इसामू नागुची है ये ओरिएंटल आर्ट से संबंधित माने जाते हैं। तो इसामू नागुची का देख लीजिए आप, ए में तीन, ए में तीन देखेंगे हमें केवल और केवल ऑप्शन नंबर चार में देखने को मिल रहा है। एटीन हाजदू का संबंध है ये किसके माने जाते हैं? ये प्रारंभिक ग्रीक आर्ट से संबंधित माने जाते हैं। मारिनो मरीनी का जो संबंध है ये है एट्रूस्केन आर्ट से, और जो हेनरी मातिस है इसका संबंध प्रिमिटिव आर्ट से माना जाता है। तो इसके अनुसार आप देखोगे डी में आपको वन मिल रहा है, यानी ऑप्शन नंबर चार है जो सही है।
निम्नलिखित को उनके गलनांक के अनुसार सुमेलित कीजिए। गलनांक के अनुसार हमें बताना है, इधर वाला या तो आप इधर से देख लीजिए या फिर आप इधर से देख लीजिए। इधर वाले को रटने की आवश्यकता नहीं है। इधर आपको पता है सबसे कम गलनांक किन का है, टिन का। तो टिन को सबसे कम के साथ मिलाओगे यानी 450 के साथ किसको मिलाओ, टिन को मिलाओ। टिन के बाद कौन आता है, टिन के बाद है एल्यूमिनियम। तो एल्यूमिनियम इनमें देखो आप दो नंबर के साथ यानी 1218 के साथ मिला दो। डिग्री फारेनहाइट, ये फारेनहाइट है, सेल्सियस में आता है तो अलग चेंज हो जाता है, यानी डिग्री में आता है तो। फिर देखिए कॉपर, कॉपर में आप देखोगे तो कॉपर में है जो आपको मिलेगा 1980 डिग्री फारेनहाइट। और इसके अलावा बात करें तो स्टील की देखें, स्टील सबसे लास्ट में गलता है तो इसका हो गया 2500 डिग्री फारेनहाइट। आप देख लीजिए ए में मिलेगा आपको चार नंबर, ए में मिलेगा आपको चार नंबर, कहाँ, ऑप्शन नंबर चार में। आगे वाले प्रश्न की तरफ चले। शब्दों का मिलान मीडिया ऑफ एडवर्टाइजिंग यानी विज्ञापन माध्यम के आधार पर क्या है आपको करना है। आप देखोगे सफरेड सीट, सफरेड सीट है क्या होती है ये, ये प्रिंट एंड पीरियडिकल एडवर्टाइजिंग होता है। टाइम स्क्वायर ओटीटी यानी ओ ओ एच यानी out of home, O O H का मतलब होता है आउट ऑफ होम एडवर्टाइजिंग को कहा जाता है टाइम्स स्क्वायर ओ ओ एच। तो इसका इसके साथ क्या कर लीजिए आप मिलान कर लीजिए। इंस्टाग्राम की बात करेंगे तो इंस्टाग्राम में आएगा कौन, cell phone and mobile advertising, और नेटिव एड्स में आ जाता है इंटरनेट यानी अपना ऑनलाइन एडवर्टाइजिंग। तो आप देखिए डी के अंदर फर्स्ट देखो, डी के अंदर फर्स्ट आपको केवल और केवल ऑप्शन नंबर दो में प्राप्त हो रहा है जो कि पूर्णतः सही है। आगे वाले प्रश्न के अनुसार चले। ब्रांड का मिलान उनके सेलिब्रिटी एम्बेसडर के साथ कीजिए। अब देखो इधर दे रखा है, अब आप वर्तमान में इनको क्या कर लीजिए, गूगल जरूर कर लेना, क्योंकि ये पेपर है नवंबर 2017 का, उस समय उसके जो ब्रांड एम्बेसडर है ये हुआ करते थे। अब हो सकता है इनके क्या हो गए हैं, चेंज हो गए हैं। तो उस समय कोलगेट एक्टिव सोल्ट है, इसके ब्रांड एम्बेसडर थे अनुष्का शर्मा। लॉरियल पेरिस है, इनके ब्रांड एम्बेसडर थी Deepika Padukone. BMW in India के ब्रांड एम्बेसडर थे सचिन तेंदुलकर, और टाटा मोटर्स के ब्रांड एम्बेसडर इसमें थे लियोनेल मेसी। तो आप देख लीजिए डी में वन, डी में वन हमें यहां भी मिलेगा, यहां पर भी मिलेगा। फिर आप देखिए ए में, ए में देखिए आप सेकंड यानी Colgate active salt Anushka Sharma, A में सेकंड देखोगे आपको यहां मिल रहा है, मतलब ऑप्शन नंबर जो एक है ये अपना क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा।
अभिकथन ए की बात करते हैं। इसमें दो कथन दिए गए हैं, एक अभिकथन होता है, दूसरा क्या होता है, उसका कारण होता है। इसमें हमें बताना है कौन सा सही है, कौन सा गलत है। बहुत इजी प्रश्न होते हैं ये। तो इसमें आप देखिए अभिकथन ए, सचित्र पुस्तक हेतु आरंभिक लिथोग्राफिक प्रिंट भारत सरकार के मुद्रणालय में मुद्रित किए गए। ये कथन क्या है भाई, सही है। कारण क्या है, कारण बता रहा है यार, क्योंकि मुद्रणालय 1824 ईस्वी में स्थापित हुआ था। ये बात भी क्या है, भारत में मुद्रणालय 1824 में स्थापित हुआ था, ये बात सही है। ऑप्शन नंबर जो चार है, ए और आर दोनों सही है, ये सही है। अभिकथन ए, एक्वाटिंट को एनग्रेविंग प्रिंट करने की प्रक्रिया के एक भाग के रूप में जाना जाता है। ये कथन क्या है, गलत है। ये कथन इसका गलत है। तर्क क्या है, क्योंकि इनग्रेविंग प्रिंटिंग प्रक्रिया में इमेज प्लेट की सतह से नीचे धसी होती है, ये बात सही है। यानी इसका जो तर्क है क्या है, सही है। इसमें ए यानी अभिकथन तो गलत है, परंतु आर यानी तर्क इसका क्या है, सही है, ऑप्शन नंबर दो। अभिकथन ए, सर्जनात्मक आवेग समस्त कलाओं में एक प्रमुख बल है, ये बात सही है। कारण क्या है, क्योंकि कलाकार सर्वोच्च सत्ता के आनंद को अनुभूत करता है, ये बात भी इसकी क्या है, सही है। तो ए और आर दोनों के दोनों क्या है, इसमें सही है। अभिकथन ए, सभी सत्य अत्यंत सुंदर है, जब कलाकार को सत्य में सौंदर्य का बोध होता है तभी सच्ची कला निर्मित होती है, ये बात सही है। कारण क्या है, कारण बता रहे हैं क्योंकि यदि कलाकार सत्यनिष्ठ कला का सर्जन करना चाहता है तो उसे कला की जड़ों में गहराई तक पहुंचना होगा, ये बात भी इसकी क्या है, सही है। तो आप देखोगे ए और आर दोनों के दोनों क्या है, ऑप्शन नंबर तीन में सही है। आगे वाले प्रश्न की तरफ चले। पाब्लो पिकासो की प्रिमिटिव कला में गहन रुचि थी, ये बात सही है, इनकी गहन रुचि थी। कारण क्या है, क्योंकि वह सीखना चाहता था कि कैसे साधारण तत्वों से एक छवि तैयार करना किस प्रकार से संभव है, यानी ये बात भी इसकी क्या है, सही है। तो ए और आर दोनों के दोनों क्या है, सही है, जो कि अपने ऑप्शन नंबर चार में है। आगे वाले प्रश्न की तरफ चले। अभिकथन ए, आदिमवाद तथा पर्यावरणवाद कला भवन शांति निकेतन के मार्गदर्शी सिद्धांत थे।
ये बात सही है, ये बात सही है। यानी आदिमवाद और पर्यावरणवाद कला भवन शांति निकेतन के क्या है, मार्गदर्शी सिद्धांत थे, इस बात में कोई डाउट नहीं है, ये पूर्णतः सही है। आगे देखते हैं, तर्क आर, कला भवन में आधुनिक की बजाय शिक्षा की परंपरागत पद्धति को प्राथमिकता दी जाती है, ये बात गलत है। ये बात इसकी क्या है भाई, गलत है। तो आप देखोगे इसमें ए तो सही है, परंतु आर क्या आ रहा है इसमें गलत आ रहा है। आगे वाले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अभिकथन ए, सांचे से सिरामिक मूर्ति की स्लिप कास्टिंग में काओलिन का प्रभावी प्रयोग किया जाता है। ये बात सही है, प्रभावी प्रयोग इसमें तो होता है। तर्क की बात करते हैं, इसके सिकुड़ने की अधिक दर के कारण, ये कह रहा है कि सांचे से सिरामिक मूर्ति की स्लिप कास्टिंग में काओलिन का प्रयोग प्रभावी किया जाता है। ये बात तो सही है, लेकिन ये कह रहा है क्यों किया जाता है, ये कह रहा है कि इसके सिकुड़ने की अधिक दर होने के कारण किया जाता है। ये इसका जो तर्क है ये क्या नहीं है, सही नहीं है। तो आप देखिए इसमें ए तो क्या है, सही है, परंतु आर इसमें क्या आ रहा है, गलत आ रहा है। अभिकथन ए, जब एड्री, एड्रियन फ्रूटिगर ने फ्रूटिगर के यूनिवर्स फॉन्ट परिवार को व्यवस्थित किया जाता है तो यह अपने आप में मानचित्र बन जाता है। जब एड्रियन फ्रूटिगर के यूनिवर्स फॉन्ट परिवार को व्यवस्थित किया जाता है तो यह अपने आप में मानचित्र बन जाता है। ये स्टेटमेंट इनका सही है। तर्क आर देखिए, क्योंकि यह टाइप फेस के प्रत्येक कट आउट की व्यक्तिगत विशेषताओं को व्यक्त करता है, ये बात भी सही है। यानी दोनों के दोनों स्टेटमेंट इसमें क्या है भाई, सही है। आगे वाले प्रश्न की तरफ चलें। अभिकथन ए, डिजाइन के काम की प्रूफ जांच और प्रिंट आउट सटीकता और माप के लिए आवश्यक नहीं है। ये स्टेटमेंट गलत है। डिजाइन के काम की प्रूफ जांच के लिए प्रिंट आउट की सटीकता और उसके माप के लिए क्या है, आवश्यकता है। बिल्कुल, क्योंकि जब आप प्रिंट नहीं निकालोगे तो आपको क्या पता चलेगा कि आपने सही काम किया है या गलत काम किया है। तो इसकी प्रूफ जांचिंग के लिए प्रिंट होना क्या है, इसका बहुत जरूरी है। तो ये स्टेटमेंट गलत हो गया। तर्क देखते हैं, क्योंकि कंप्यूटर स्क्रीन वास्तविक माप के अनुरूप स्टिक होती है। नहीं, वास्तविक माप के अनुसार ये स्टिक नहीं होती है। कंप्यूटर की स्क्रीन तो छोटी होती है, वास्तविकता में क्या है, बहुत बड़ा प्रिंट अपन कंप्यूटर की छोटी सी स्क्रीन से कमांड देकर के निकाल सकते हैं। आगे वाले प्रश्न की तरफ चलें।
अभिकथन ए, मूर्तिकार अक्सर पिघले हुए कांसे में थोड़ी मात्रा में जस्ता मिलाते हैं, ये बात सही है। यानी कांसे में क्या है, जस्ता बिल्कुल मिलाया जाता है, ये बात तो सही है। कारण क्या है, क्योंकि यह परिणामी कांसे के पिघलने के बिंदु को कम करता है तथा उसे वास्तविक दृष्टि से नरम भी बनाता है, ये स्टेटमेंट भी सही है। यानी कथन ए और आर दोनों के दोनों इसमें सही होंगे। ऑफसेट प्रिंटिंग प्रक्रिया के सही क्रम का क्या करना है, हमें चयन करना है। ऑफसेट की जो प्रिंटिंग प्रक्रिया होगी उसका सही क्रम क्या होगा वो हमें बताना है। तो सबसे पहले हम ड्राइंग करेंगे, मतलब आकृति बनाएँगे। तो इसमें आकृति बनाना सबसे पहले यहाँ है और एक है यहाँ पर। अब जो हम आकृति बनाएँगे उस आकृति को धातु की प्लेट पर क्या किया जाएगा, अंतरित किया जाएगा या छापा जाएगा। तो धातु की, धातु पर आकृति का अंतरण होगा, बिल्कुल सही है। इसमें रबड़ ब्लैकेट नहीं, ये तीसरा क्रम होता है, मतलब चार नंबर तो यहाँ पर क्या हो जाता है, गलत हो जाता है। आकृति बनाना, धातु पर आकृति का अंतरण करना और फिर ये कहां पर आएगी, ये रबड़ ब्लैकेट पर आएगी। और इसके बाद में क्या होगा, सतह पर आकृति का निरूपण होगा, बाद में ये आकृति है जो सतह पर छापी जाएगी। तो ये जो प्रिंटिंग प्रक्रिया जो एक नंबर है ये क्या है, ऑफसेट की सही प्रक्रिया है। प्रिंटिंग की सही काल क्रमानुसार श्रृंखला का चयन कीजिए। प्रिंटिंग इनमें से कैसी, कौन कौन सी तकनीक कब कब आई, तो शुरू से लेकर के हमें लास्ट तक हमें देखना है। तो इसमें हम बात करते हैं, तो सबसे पहले कौन से आई थी, इंटेग्लियो और रिलीफ। इसमें क्या है, इंटेग्लियो से पहले रिलीफ आई थी, है ना, फोटोग्राफी पहले नहीं हो सकती, ये भी नहीं हो सकती। तो इसमें रिलीफ प्रिंटिंग क्या है, पहले आई थी, इसके बाद इंटेग्लियो प्रिंटिंग आई, उसके बाद स्क्रीन प्रिंटिंग आई और बाद में क्या आ गई, फोटोग्राफी भी आ गई। तो ऑप्शन नंबर दो है जो इसका सही आंसर होगा। काल क्रमानुसार व्यवस्थित सही विकल्प का चयन कीजिए। इसमें आप देखोगे तो आपको देखने को मिल रहा है कि सबसे पहले सुब्रमण्यम है इनमें, सुब्रमण्यम के बाद तैयब मेहता सही है, ए रामचंद्रन और विवान सुंदरम, यानी जो अपना तीन नंबर ऑप्शन है ये क्या है, इसमें सही है। आगे वाले प्रश्न की तरफ चलें। सही काल क्रमानुसार चयनित कीजिए। कालक्रम के अनुसार हमें क्या करना है, सही बताना है। तो इसमें एक नंबर पे आएगा परसिस्टेंस ऑफ मेमोरी, इसके बाद कौन सा है, ग्वेर्निका, फिर ब्रॉडवे वुग्गी वुग्गी और ब्लू सर्कस, यानी ऑप्शन नंबर तीन है जो इसका क्या होगा, कालक्रम के अनुसार सही होगा।
अनीश कपूर की कृतियों के सर्जन के सही कालक्रम का चयन कीजिए। अनीश कपूर ने कौन कौन सी कृतियाँ बनाई, उनके क्रम यानी शुरुआत से लेकर के हमें लास्ट तक की बतानी है। तो इसमें हम बात करें तो इसने सबसे पहले बनाई थी इसमें एज if to celebrate, दो नंबर पे इसके बाद इन्होंने बनाई थी I discovered a mountain blooming with red flowers. इसके बाद स्काई मिरर जो न्यूयॉर्क में है, और इसके बाद क्लाउड गेट, और इसके बाद बात करें तो turning the world upside down. तो ये जो तीन नंबर है ये पूर्णतः इसकी क्या है, सही है। आगे वाले प्रश्न की तरफ चलें। ये इसका इंग्लिश वर्जन है। पुराने से पुराने से नए की दिशा में सही क्रम का चयन करना है। पुराने से नए की दिशा में हमें बताना है कि पहले कलाकार कौन, किसका जन्म हुआ था, इसके बाद किसका हुआ, इसके बाद किसका हुआ और इसके बाद किसका हुआ, हमें ये बताना है। तो सबसे पहले इनमें देखेंगे तो हमें दोनातेलो से पहले देगा दिखाई दे रहा है, मतलब ये तो गलत हो गया। दोनातेलो, फिर देगा, फिर अलेक्जेंडर काल्डर और रिचर्ड लॉन्ग। ऑप्शन नंबर दो क्या है इसमें सही है। विकास क्रम में प्रसिद्ध पोस्टरों को सही काल क्रमानुसार चुने। इनको सही कालक्रम के अनुसार चुनना है। तो इसमें आप देखोगे चे पोस्टर ओबामा, ये किससे, लोत्रे के मूल रूप से पहले आ रहे हैं, मतलब एक नंबर गलत है। इसमें आप देखोगे लोत्रे का मूले रुंज लागालू, यानी ये पहले सही है। इसके बाद कौन सा बना, Che poster, Obama hope poster, इसके अलावा Mother Teresa anyway coat poster. यानी ये जो अपना दो नंबर ऑप्शन है ये क्या है, सही है। पहले लोत्रे का मूले रुंज लागालू, Che poster, Obama hope poster, और इसके बाद बात करें तो Mother Teresa anyway coat poster. आगे वाले प्रश्न की तरफ चलें। प्रतीकों की शुरुआत के सही क्रम का चयन कीजिए। इसकी शुरुआत की सही प्रतीक है जो कैसे कैसे बने, शुरुआत से लेकर के हमें लास्ट तक सही क्रम इनका क्या करना है बताना है। तो इसमें सबसे पहले बना था the red cross, तो रेड क्रॉस यहाँ पर भी है और यहाँ पर भी है। इसके बाद रेड क्रॉस के बाद ओलंपिक रिंग आ गया, ये गलत है, ये बना था। इसके बाद the Mercedes star, Mercedes star के बाद कौन सा बना था, the Olympic rings, और इसके अलावा मैकडोनाल्ड का गोल्डन आर्च, जो कि ऑप्शन नंबर तीन है, ये इसका सही आंसर होगा।
ग्रीक मूर्तियों के सही कालक्रम का चयन कीजिए। ग्रीक मूर्तियों के सही कालक्रम की बात करें तो इसमें सबसे पहले अपोलो बल्वेदेयर सही है। इसके बाद प्रेक्सेतेलिज यानी हर्मिज विद the young डियोनसेंस यानी ये सही है इसका। इसके बाद आ रहा है विंस ऑफ मिलो, ये भी सही है। लकुन यानी लाउकुन एंड his sons, ये भी सही है। यानी ऑप्शन नंबर एक है जो इनके क्या है, सही है। इसका इंग्लिश वर्जन आप देख सकते हो। वास्तुकला के सही कालक्रम का चयन कीजिए। वास्तुकला के सही कालक्रम का चयन करना है। ये वही बात प्रश्न लगातार क्रम से पूछे जा रहे हैं, कौन से वास्तुकला है जो इसमें पहले बनी, उसके बाद कौन सी बनी, उसके बाद कौन सी बनी। तो उसमें आप देखते हो सिस्टाइन चेपल के बाद कैथेड्रल ऑफ नोत्रेदम गलत है। आप देखोगे इसमें सबसे पहले कौन सा है, द पार्थिनोन, बिल्कुल सही है। के बाद रोम का कॉलेजियम बना, कैथेड्रल ऑफ नात्रेदम या नोत्रेदाम या नात्रेदम, के बाद है सिस्टाइन चेपल। यानी ये जो अपना दो नंबर है ये पूर्णतः स्टिक आ रहा है। तो सेकंड पेपर में 50 क्वेश्चन हुआ करते थे जो कि अपन ने हल कर लिए हैं। अब नेक्स्ट जो थर्ड पेपर होगा उसमें 75 क्वेश्चन होंगे, उनको अपन अगली क्लास में हल करेंगे। हमारे वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना, और अगर आप अपनी नेट की तैयारी को मजबूत करना चाहते हो तो MISSION ART app से जाकर के आप जो नेट से संबंधित टेस्ट सीरीज चल रही है उसमें आप टेस्ट दी, दीजिए और उसे आप ज्वाइन कर लीजिए। ठीक है, मिलते हैं इसी प्रकार की अन्य महत्वपूर्ण जानकारियों के साथ एक और पेपर के अंदर। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।